बजार से मिल्कमेट वगरा खरीकते हैं तो जरा जरा से कंटेनर सो डिर्सो रुपए के आते हैं लेकिन आज मैं आपको ऐसी दो ट्रिक बताने वाल नी हो जिससे आप बजार से भी बढ़िया मिल्कमेट यानि कंडेंस मिल्क आसानी से मिंटों में बहुत ही कम सामन से घर के सा कर सकते हैं घर में बनाना से सस्ता भी पड़ता है बढ़िया भी बनता है इन दिनों जहां हम बजार से मिठाई वगरा खरीदना नहीं चाहते सब कुछ घर में बनाना चाहते तो यह रैसेपी आपके बहुत काम आएगी तो चलिए शिरू करते हैं हाई एब्रिवन मैं यहां पर मैं डाल रही हूं आदा लीटर दूद यानि 500 ml दूद कच्चा या उबलवा कोई भी ले सकते हैं और जो दूद आपके घर में रोज में आता हो बस आप वह ले लीजे सबसे पहले हम हाई फ्लेम पर दूद में एक ओवाला ने देंगे कंडेंस मिल्क जो बजार म और फिर आप तो जानते हैं कि उसे मिठाई हैं कितनी टेस्टी बनती हैं यही पर मैं इसमें डाल रही हूं 200 ग्राम चीनी कप से बुलू तो लगवग एक कप चीनी है कंडेंस मिल्क बहुत मीठा होता है न तो चीनी की मात्रा अच्छे से पढ़ती है इसमें अब लगातर जानी और दूद को हम इस तरह हिलाते वे पकाएंगे थोड़ी ही देर में देखेंगे इसमें उबाल आने लगेगा और धीरे धीरे दूद का कलर चेंज होने लगेगा इस तरह चलाए जरूर जिससे कोई भी चीज नीचे तले में जले नहीं और यह देखें दूद में एक करेंगे जैसे पीले से रंका और उसमें बढ़िया गाड़ा पन होता है बिलकुल वैसा ही साइट से इसक्रेप करके जरूर मिक्स करते जाए जिससे जो इसका टेक्स्चर है वो बिलकुल क्रीमी रहे और इस तरह बना करके जब आप इसे एक महीने के लिए तो अभी तोहार है इसका देकि कलर भी थोड़ा फीले पन पर रहा है वैसे ही हो जाएगा जैसे बजार के कंदेंज मिलके जो डिब यातना मिल्क मेट बगरा के मिठाई मेट भी याता है वैसा ही यह देख रहने से बबल सा रहे हैं पूरे मैं फ्रोधी सा होता जा रहा है अभी मैं आपको जो तरीका भी बता दूँगी जो तरीका आपको चाल अचाल अगे वैसे आप बढा कर रख सकते हैं दोनों ही बेस्ट है और यह देख सकते हैं कि पूरी तरह से कंज जो घर जाए है क्या मस्त दिख रहा है बिलकुल लग रह रहा है ना कंदेंज मिल्क जैसा और आप देख सोड़ा यानि खाना सोड़ा मीटा सोड़ा होता है ना बस वही और खाना सोड़ा डाल करके बस लगातार इस तरह चलाएं और गैस को ओन करें सिर्फ तीस सेकंड के लिए आपको दिखेगा किसका जो टेक्च्चर एकदम क्रीमी हो जाएगा स्मूथ बिल्कुल मिल्कमेट जै क्योंकि इसे हमें स्टोर भी करना है तो बस इस स्टेश पर आप गैस को बिल्कुल बंद कर दें पूरा ये स्पून को कोट कर रहा है ये देखिए बिल्कुल वैसी कंसिस्टेंसी है ना एकदम बजार जैसी बहुत बढ़िया बनता है जरूर बनाएगा परफेक्ट बनेग खीर बनाएगे सेवई बनाएगे जो चाहे वह आप बना सकते हैं बर्फी वगएरा नारियल के लड्डू सभी की रसेपी आप बेरे चारल पर देख सकते हैं तो इसको पुरी तरह थंड़ा होने देंगे यहां पर मैंको कुछ ज़रूर देना चाहूंगी माल लीजे आप स तो आप इसमें थोड़ा सा दूद और एक करके इसकी कंसिस्टेंसी को बैलेंस कर लें या फिर पकाते पकाते और आपको लगे कि इसका टेक्स्चर ग्रेनी हो गया यानि दरदरा सा हो गया तो भी कोई परिशादी देगी गैस को बंद करके जब हलका थंड़ा हो जाए ना भूले और यह देखिए हमारा कंडेंस मिल्क हो गया है बिल्कुल बढ़िया से ठंड़ और अब मैं आपको दिखाती हूं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल आपके सामने में इसको पोर करके दिखा रही हो आप देख सकते हैं लग रहा है ना बिल्कुल बजार जैसा और स स्मूथ क्रीमी टेक्स्चर हंड़ड परसेंट पॉफेक्ट रेसिपी कंडेंस मिल्की तो बस इस तरह बना लीजे और इस तरह बढ़ा करके एक टाइट बॉक्स में आप इसे एक महीने के लिए फ्रिस्बे स्टोर कर सकते हैं अब मैं आपको दिखाती हूं कंसिस्टेंसी बजार वाले कंडेंस मिल्की ऐसे टिन लेते हैं आप तो देखिया आप के सामने में खोल रही हूं हलका फुलका पस कलर में हो सकता है चेंज यह देखिए बिलकुल ऑल्मोस्ट उसी तरीके का हमारा कंडेंस मिल्क तयार हुआ है जो बजार के टिन में आता है तो बस अब ब लेंगे दो कप मिल्क पाउडर इस पूरे प्रोसेज में आप मेजरमेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी ग्लास या कप सेट कर लीजे पूरा मेजरमेंट आप उसी अनुसार ले ले लिजे तो आपको बजन की विज़रत दी बड़ेगी तो बेस्ट मिल्क पाउडर रहता ह वो रहता है इस तरीके के पैकेट आते हैं किसी भी ब्रेंड का ले सकते लेकिन लेकिन ऊपर लिखा होता है इसकिम्ड बिल्क पाउडर तो ऐसा मिल जाए तो इससे आपको बेस्ट रिजल्ट आएगा मिल्क पाउडर ओनलाइन परचेस करने का लिंक बेने नीचे दिस्क्र इसको परफेक्ट बनाएगा साथ में इसमें डालेगे एक चोथाई चोटी चम्मच मान के चलिए 2-3 पिंच के करीब मैं डाले हूं बेकिंग सोडा यानी मीछा सोडा खाने वाला सोडा बेकिंग सोडा से अच्छा कलर और टेक्च्च्च्र आता है साथी में जाएगा उसी अनुसार चाहे तो दूट से बना लीजे चाहे मिल्क पाउडर से और गैस पर चढ़ा कर लो फ्लेम पर आप लगातार इसको चलाएगे चलाना जरूर है वन्ना लंस बन जाएगे तो बस इस तरह चलाते रहें इसकी कंसिस्टेंसी एक दम स्मूथ बनी रहें की क्रीमी क्री और यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी क्रीमी टेक्स्चर यह देखिए आप रिविन की तरह है परफेक्ट शाइनी ग्लेज के साथ बस दोनों में एक माइनर डिफरेंस जो आता है वह थोड़ा सा कलर का जो आप दूट से बनाते है उसमें बिल्कुल बजा मिल्क है विल्कुल तयार देख रहे हैं इसका स्मूथ क्रीमी टेक्स्चर जबर्दस बनाए इसको भी आप पूरे एक महीने यूज कर सकते हैं तो आप दोरो मैठट में से जो भी आपको बढ़िया लगे उस तरह आप बना कर रखिए अपना घर का होम मेट कंदेंस मिल्क अब बनाएए सस्ते में धेरो मिठाया, आइसक्रीम केक और डेजर्ट तो अगर आप कैलकुलेट करें तो मातर 28 रुपे में आपका लगबग 300 ग्राम से भी उपर कंदेंस मिल्क तयार हो गया जो आप 400 ग्राम का एक टिन 120 रुपे के लेते हैं मार्केट से इतने सस्ते में घर में ही बन गया, तो देखा आपने दोनों ही तरीके से कंदेंस मिल्क बनाना घर में कितना असान है? आप भी बनाएए मुझे फटाफ़ट कमेंट में बदाएए आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा और आप कंदेंस मिल्क किस तरीके से बनाने वाले हैं? पक्का करके भिको कर लगब दो से तीन घंटे के लिए रखना होगा पल्स पर पीसना है रुक रुक कर चलानी है मिक्सि पनीर इस अभी का एक दब फाइन पेस तैयार करेंगे हलका सा ग्रीज कर लीजे घी लगा करके लो फ्लेम पर सारे ही मिक्स को हम कडाई में ट्रांसफर करेंगे तीन चोथाई कप चीनी और लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि जो मिक्स है वो पूरा कडाई को छोड़ने ना लगे जब मैं इस पैटोला इस पर लगा भी रही हूँ यह आप देख सकते तो यह देखे घूम रही है इस तरह अब गेस ओफ करके इसमें हम डाले इस तरह से इंप्रेशन अब मैं इसके उपर लगा रही हूँ थोड़े से कटेवे पिस्ता थोड़े सी बड़ी इलाइची के दानों से फोड़े गुलाब की पंखडी से तो यह लिए जो बिलकुल तयार है काजू बाहर मिठाई अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले हैं इसी तरह मेरे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेश को भी जरूर फॉलो करें और सभी रसिपीस की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट कुक्वित पारूल डाट कॉम पर देख सकते हैं थैं जय भारत